डेली करंट न्यूज में अभी की खबर है, Pandit Deen Dayal Upadhyaya की पुण्यतिथि। आज यानी 11 फरवरी को भारतीय राजनीतिज्ञ Pandit Deen Dayal Upadhyaya की पुण्यतिथि है। चलिए अब जानते हैं Pandit Deen Dayal Upadhyaya के बारे में। यह एक भारतीय राजनीतिज्ञ, एकात्म मानववाद विचारधारा के समर्थक और भारतीय जनसंघ के नेता थे। यह एक चिंतक, पत्रकार और लेखक भी थे। इनका जन्म 25 सितंबर 1916 को मथुरा जिले के Nagla Chandrabhan ग्राम में हुआ था। स्नातक की पढ़ाई के दौरान वे राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ से जुड़े और कॉलेज छोड़ने के तुरंत बाद ही संघ प्रचारक बन गए। साल 1951 में इन्हें अखिल भारतीय जनसंघ का संगठन मंत्री एवं उत्तर प्रदेश का महासचिव बनाया गया। 1967 के कालीकट अधिवेशन में इन्हें अखिल भारतीय जनसंघ का अध्यक्ष निर्वाचित किया गया। इन्होंने एकात्म मानववाद की विचारधारा का प्रतिपादन किया। साथ ही अपने लेखन से इन्होंने राष्ट्र सेवा में अद्वितीय योगदान दिया। अपने कार्यकाल के दौरान इन्होंने एक साप्ताहिक समाचार पत्र पांच जन्य और एक दैनिक समाचार पत्र स्वदेश शुरू किया। 11 फरवरी 1968 को इनका निधन हो गया। तो चलिए देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। Pandit Deen Dayal Upadhyaya के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, 11 फरवरी को इनकी पुण्यतिथि मनाई जाती है। दो, इन्होंने एकात्म मानववाद की विचारधारा का प्रतिपादन किया। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही, शुक्रिया। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।